हेलो गाइस, welcome है आप सभी का जीके इन्फो ट्यूबर में। आज हम बात करेंगे ईवीएस के बारे में और जो टीजीटी स्क्रीनिंग में हमारा स्पेशल टॉपिक लगा दिया है इस बार, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। मैं एक्स्ट्रा कोई भी बात नहीं करूँगी, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ उसी के बारे में बात करूँगी। और, और इम्पोर्टेंट जितने भी टॉपिक्स हैं हमारे इसमें ईवीएस में जो भी लगे हुए हैं वो सारे के सारे मैं आपको इससे करवा दूंगी। इसी चैनल के ऊपर आपको ए टू जेड वो सारा मटेरियल मिलेगा, कोई भी क्वेश्चन आपका यहाँ से छूटेगा नहीं, एक भी क्वेश्चन आपका यहाँ से नहीं छूटेगा। एनसीईआरटी को सबको कवर करती है, ये बहुत अच्छी बुक है ये मेरे पास, और उस बुक से मैं आपको करवा रही हूँ, तो बहुत अच्छा कंटेंट है, आप इसको स्किप मत करना। जो भी इंपॉर्टेंट होगा मैं उसके ऊपर स्पेशल फोकस करूँगी। तो आज हम बात कर रहे हैं इकोलॉजी के बारे में। इकोलॉजी हमारा एक मेन टॉपिक है, इसके अंदर इकोलॉजी, Ecosystem या इन्वायरमेंट, पॉल्यूशन वगैरह जो भी टॉपिक हमारे लगे उन सब के बारे में हम धीरे धीरे करके बात करेंगे। और छः सात दिन में ये सारा का सारा है वो मैं पीडीएफ के थ्रू करवा के कंप्लीट कर दूंगी। किसी क्षेत्र विशेष के जीवधारी और उनका पर्यावरण मिलकर एक पारितंत्र या पारिस्थितिकी तंत्र, बार बार ये दोनों वर्ड आएंगे तो पारितंत्र और पारिस्थितिक तंत्र का मतलब इसमें आप कंफ्यूज मत होना, तो दोनों ये एक ही चीज़ है। पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण करते हैं जिसको हम इकोलॉजी कहते हैं, पारिस्थितिकी कहते हैं। इस तंत्र में क्या होता है कि जीव जो आपस में रहते हैं, जो जीव हमारे रहते हैं, जीव जंतु होते हैं, उनकी परस्पर अपने पर्यावरण के जो भौतिक तत्व हैं, जो नेचर वगैरह से रिलेटेड, जो धूप है, हवा है, पानी है, उनके साथ अंतःक्रिया होती है और इन अंतःक्रियाओं और अंतर संबंधों के अध्ययन को ही क्या कहते हैं, इकोलॉजी कहते हैं। तो आपको समझ आया, जो भी हमारे पर्यावरण के अंदर जितने भी जीवधारी हैं और उनका हमारी नेचर के साथ में क्या परस्पर क्रिया रहती है, उनकी आपस में क्या अंतःक्रिया रहती है, क्या संबंध रहते हैं, उसको पारिस्थित पारिस्थितिकी कहा जाता है या इकोलॉजी। मुझे ज़्यादा सही लग रहा है बोलने में तो इकोलॉजी बोलूँगी मैं। तो इकोलॉजी शब्द का प्रयोग है वो सबसे पहले जर्मन प्राणी शास्त्री थे एक अर्नेस्ट हैकल। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बहुत बार आता है, तो इसको आप याद रखेंगे, अर्नेस्ट हैकल। सबसे पहले इकोलॉजी शब्द है इसका प्रयोग किसने किया था, उनके अनुसार ये अर्नेस्ट हैकल ने किया था। और कब किया था, अठारह में किया था। तो उनके अनुसार वातावरण और जो जीव है, जो हमारा इन्वायरमेंट है और जीव समुदाय मतलब जितने भी जीव जंतु प्राणी हैं उनके जो आपस में संबंध है उसके अध्ययन को पारिस्थितिकी कहते हैं। इससे न केवल जीव और उसके आसपास के संपूर्ण जैविक मतलब जो सांस लेते हैं और अजैविक मतलब जो कार्बन और कार, अकार्बनिक जो पदार्थ होते हैं उनकी बात हो रही है। जैविक में जैसे हमारे पेड़ पौधे आ जाएंगे, डिकम्पोजर आ जाएंगे, उसके बाद में जैसे कंज्यूमर आ जाएंगे, तो वो चीज़ें जैविक और अजैविक संघटक जो है उसके अध्ययन का बोध होता है। बल्कि इसके अंतर संबंधों की जो जटिल प्रक्रिया है, मतलब इनका संबंध चलता कैसे आपस में, कौन किसको खा रहा है, क्या फूड जाल होती है, क्या फूड वेब होता है, वो सब चीज़ें इससे हमें पारिस्थितिकी इकोलॉजी के अंदर पढ़ने को मिलती है। उसके बाद में है इसके कारक। तो जीवधारियों की जो संरचना होती है, मतलब उनके शरीर की बनावट या जो भी है, और उनके कार्य और वो कार्य क्या करते हैं उन पर प्रभाव डालने वाला वातावरण का प्रत्येक भाग है।
वो क्या कहलाता है? वातावरणीय या इकोलॉजिकल कारक या इकोलॉजिकल मतलब पॉइंट कहलाता है। इकोलॉजिकल कारक है वो उसको चार भागों में हम बांट सकते हैं। सबसे पहला जलवायु। जलवायु है वो किसी भी प्राणी या किसी भी आ, मतलब जीव जंतु है उनको ज़रूर प्रभावित करता है। तो क्लाइमेट जो फैक्टर होता है उसके अंतर्गत क्या होता है, क्लाइमेट में क्या क्या चीज़ें आती है, जैसे प्रकाश आ गया, टेम्परेचर आ गया, जल हो गया, वायु होगी, वर्षा हो गई, और वायु की जैसे गति होगी, मतलब वायु कितनी तेज चल रही है या धीमी चल रही है, या वायुमंडल में जो गैसें होती है नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, वो सब चीज़ें आती हैं जलवायु कारकों में। तो इनको प्रभावित करने वाले चार कारक हैं, उनकी संरचना और उनके कार्यों पर प्रभाव डालते हैं। दूसरा है स्थल आकृति, किस जगह के ऊपर रह रहे हैं वो, जैसे ढलान वाले क्षेत्र में रह रहे हैं या ऊंचाई में रह रहे हैं या ढलान की दिशा कैसी है और या खुले आसमान के अंदर मतलब खुले क्षेत्र के अंदर रहते हैं, तो वो सब चीज़ें हैं वो स्थलाकृति में आती है, टोपोग्राफिक फैक्टर में आती है। तीसरा है मिट्टी कैसी है वहाँ पे, एडेफिक फैक्टर, इसके अंतर्गत क्या होते हैं, खनिज पदार्थ, कार्बनिक पदार्थ, शैवाल, मृदा, जल, मृदा वायु, मृदा जीव और मृदा अभिक्रिया है, वो सारे के सारे शामिल किए जाते हैं। उसके बाद आता है जैविक कारक। जैविक कारक में बायोटिक फैक्टर आ जाता है, इसमें सूक्ष्म जीव आ जाएंगे, जीवाणु आ जाएंगे, कवक आ जाएंगे, या चरने वाले जितने भी पशु है वो आ जाएंगे, सहजीविता, एक साथ रहने वाले, परजीविता, दूसरों के ऊपर निर्भर करने वाले, अधिपादपता, ये सब आ जाएंगे इसमें। तो ये हमारे चार प्रकार के जो कारक हैं वो जीवों की संरचना और उनके कार्यों पर प्रभाव डालते हैं। उसके बाद आता है पारिस्थितिकी के नियम क्या होते हैं, मतलब किस तरीके से ये लोग रहते हैं। तो पर्यावरण जो हमारा इन्वायरमेंट और जो इकोलॉजी है उसकी जो कार्यशीलता या क्रियाशीलता है वो कई नियमों पर आधारित होती है, और इनके जो प्रतिपादक हैं वो कौन है, बैरी कॉमोनर। सबसे पहले तो आपको वो क्वेश्चन ध्यान रखना है, सबसे पहले इकोलॉजी वर्ड का प्रयोग किसने किया, अर्नेस्ट हैकल ने। कब किया, अठारह सौ छियासठ में किया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा। और उसके बाद में वो नियम देते हैं, बैरी कॉमोनर जो है वो इन नियमों के प्रतिपादक है, वो नियम बताते हैं कि किस तरीके से जीव है वो आपस में रहते हैं। तो पारिस्थितिकी का जो पहला नियम है उसके अनुसार क्या है कि परितंत्र में प्रत्येक जीव है वो एक दूसरे के से संबंधित होते हैं, मतलब everything is concern to connected to everything, मतलब एक चीज़ से दूसरी चीज़ है वो एक दूसरे से मतलब कनेक्ट होती है। उनका संबंध है पदार्थ और ऊर्जा के माध्यम से स्थापित होता है। जैसे ऊर्जा एक दूसरे के अंदर ट्रांसफॉर्म होती रहती है तो उसके माध्यम से उनका संबंध स्थापित किया जा सकता है। जैसे मौसम के तापमान में वृद्धि होने से शैवाल है वो बहुत तेज गति से वृद्धि कर जाते हैं, ठीक है। तो इसके फलस्वरूप क्या हुआ कि पारिस्थितिक पारिस्थितिक जो तंत्र है उसमें अजैविक जो पदार्थ हैं, पोषक है, उनकी आपूर्ति घट जाती है। इससे शैवाल और पोषण चक्र में असंतुलन पैदा होता है। तो इससे संतुलन संतुलित करने के लिए क्या होता है, पारिस्थितिकी जो तंत्र है उससे अनेक जो प्रक्रम होते हैं वो क्रियाशील हो जाते हैं और पारिस्थितिक संतुलन है फिर कायम हो जाता है। मतलब ये आपस में संतुलन बता बनाते रहते हैं, ऊर्जा के थ्रू इनका ट्रांसफॉर्मेशन के थ्रू इनका है वो संबंध स्थापित होता रहता है।
तो ये टेम्परेचर से इसको रिलेट करके दिखा दिया कि शैवाल है जैसे, तो टेम्परेचर में जैसे जैसे वृद्धि होगी शैवाल भी तेज़ी से बढ़ने लग जाएंगे। तो इस तरीके से क्या होता है, अजैविक पोषक फिर उनकी आपूर्ति है फिर वो कम हो जाती है। तो इस तरह से इन दोनों में असंतुलन पैदा हो जाता है। फिर इनको संतुलन स्थापित करने के लिए फिर और चीज़ें आ जाती हैं, वो क्रियाशील हो जाती हैं, तो उससे फिर फिर संतुलन फिर कायम हो जाता है। फिर आगे आता है दूसरा नियम पारिस्थितिकी। तो पहला नियम तो ये बता दिया इन्होंने कि किस तरीके से एक दूसरे से संबंध इनका स्थापित होता है। दूसरे नियम के अनुसार क्या कहता है कि पर, जो परितंत्र इकोलॉजी है उसमें प्रत्येक वस्तु को कहीं ना कहीं जाना है। एवरीथिंग मस्ट गो समवेयर। प्रत्येक जो प्राकृतिक जो तंत्र है उसमें यदि कोई एक तंत्र है उसके द्वारा अगर कोई एक वस्तु निकाल ली जाए तो उस वस्तु का दूसरा तंत्र अपने भोजन के लिए प्रयोग कर लेता है। मान लो किसी चीज़ के मतलब कोई मांसाहारी जानवर है, उसको खाने के लिए एक चीज़ नहीं मिल रही, अगर उसको खाने के लिए एक चीज़ नहीं मिल रही तो उसको कोई दूसरी चीज़ खाने वाली दिख जाएगी तो वो उसको खा लेगा। तो इस तरीके से होता है। तो उसी वस्तु का दूसरा तंत्र अपने भोजन के लिए प्रयोग कर लेता है। जैसे प्राणी कार्बन डाइऑक्साइड को अपने श्वसन के अपशिष्ट के रूप में त्याग देता है, परंतु ये यही कार्बन डाइऑक्साइड क्या करती है, ये हरे पौधों के लिए आवश्यक पोषक बन जाती है, क्योंकि वो तो कार्बन डाइऑक्साइड के थ्रू ही अपना जो ग्रीन हाउस पर इफेक्ट जो होता है उसके थ्रू अपना भोजन बनाते हैं। तो उसके बाद में है पारिस्थितिकी का तीसरा नियम। तो ये माना गया कि यहाँ कुछ भी मुफ्त में उपलब्ध नहीं है, मतलब किसी भी चीज़ का लाभ प्राप्त करने के लिए आपको तंत्र में कुछ ना कुछ अवश्य प्रदान करना पड़ता है। तो ऊर्जा की प्राप्ति के लिए हमें ऊर्जा लगानी पड़ती है। तो तीसरा नियम है। और चौथा नियम क्या कहता है कि प्रकृति है वो सबसे बढ़िया जानती है। अगर हम प्रकृति के साथ खिलवाड़ करते हैं तो प्रकृति भी है फिर हमारा उसी रूप में फिर रिप्लाई करती है। तो इस नियम के अनुसार क्या होगा कि परितंत्र में मानव द्वारा अगर कोई भी परिवर्तन उसके अस्तित्व के लिए किया जाता है तो वो विनाशकारी साबित होगा। मतलब प्रकृति है वो, उसका ये चौथा नियम कहता है इकोलॉजी का। तो पर्यावरण और परिस्थितिकी जो है उनका संरक्षण का संबंध है वो इसी से है। उसके बाद आता है परिस्थितिकी में संगठन के सत्र क्या है। संगठन और व्यवस्था का तात्पर्य किसी भी तंत्र, संरचना, स्थिति के लघु घटकों का बड़े घटकों के साथ पदानुक्रमिक विन्यास से है, मतलब पदक्रम के अकॉर्डिंग चलता है ये। तो इसमें क्या होगा, प्रत्येक स्तर के घटक है वो एक दूसरे के साथ समान उद्देश्यों के लिए सामंजस्य और सहयोग करते हैं। तो पारिस्थितिकी में संगठन के स्तरों का जो संक्षिप्त है वो वर्णन निम्नलिखित है। एक तो नियम वाला आपको याद रखना है, बोरोनर वाला, एक अर्नेस्ट हैकल वाला क्वेश्चन आपने याद रखना है। उसके बाद बात आती है जीव या व्यक्ति, मतलब इन परिस्थिति में जो संगठन का स्तर है वो कैसे कैसे होता है, तो इसको हम देखते हैं। तो जीवित वस्तुएं जितनी भी होती है वो क्या कहलाती है, ऑर्गेनिज्म कहलाती है, मतलब जीव कहलाती है, क्योंकि उनमें जो स्तर होता है उसका संगठन देखा जाता है, क्योंकि उसमें इंडिविजुअल, जैसे सबसे पहले व्यक्ति को ही लगा लो आप, व्यक्ति भी कहा जाता है, तो प्रत्येक जीव का व्यक्तिगत अस्तित्व होता है, मतलब एक हर एक जीव का अपना व्यक्तिगत होता है। तो सबसे पहले हम व्यक्तिगत से लेके चलेंगे। तो ये जीव स्वतंत्र रूप से कार्य करने की क्षमता रखता है और यह पौधा, जंतु, बैक्टीरिया, कवक आदि कुछ भी हो सकता है।
मतलब हर किसी का अपना एक स्वतंत्र अस्तित्व होता है। तो इसका उद्देश्य किसी जीव के रूप या उसकी फिजियोलॉजी मतलब कायिकी या व्यवहार या उसका डेस्टिनेशन या उसका अडेप्टेशन, ये सब चीज़ें हैं, इसका अध्ययन इसमें किया जाता है। तो सबसे पहले आपको इंडिविजुअल के रूप में इसको देखना है कि उसका अस्तित्व अपना खुद का होता है। फिर बात करते हैं हम आवास की। आवास ये एक इंपॉर्टेंट है, इसकी परिभाषा पूछी जा सकती है हमसे। तो आवास एक ऐसा पारिस्थितिकीय या पर्यावरणीय भाग है जिस पर कोई विशिष्ट वनस्पति या जंतु प्रजाति निवास करती है। मतलब रहने वाली एक क्षेत्र विशेष के ऊपर रहने वाली जितनी भी जाति प्रजाति कुछ भी हो सकता है वो, तो उसके ऊपर रहने वाली जो उस पर्यावरण के अंदर रहने वाली वनस्पति हो सकती है, जंतु प्रजाति हो सकती है, तो उसके बारे में है। तो उसके लिए एक आवास मतलब रहने के लिए जगह। पृथ्वी पे चार प्रमुख आवास पाए जाते हैं। एक स्थल होता है जिसके ऊपर हम रहते हैं, ताज़ा जल, जल के अंदर भी मछलियाँ वगैरह रहती हैं, ज्वादरन्मुख एस्चुरी में भी रहती है और महासागर के, के अंदर भी अलग जीव जंतु जो भी है रहते हैं। तो आवास में जनसंख्या से तात्पर्य क्या है कि उसमें रहने वाली और पाए जाने वाली जंतुओं और वनस्पतियों की संख्या से है। वर्तमान में जो हमारे मानवीय कारण हैं उनके कारण वनस्पति और जंतुओं के प्राकृतिक आवास का ह्रास होता जा रहा है, मतलब हरासमेंट होती जा रही है। तो जैव विविधता के ह्रास का प्रमुख कारण क्या है कि जैव विविधता और पारिस्थितिकी के संरक्षण हेतु आवास का संरक्षित होना भी जरूरी है। नेक्स्ट है हमारा जनसंख्या। उसके बाद में पहले आवास की बात आ गई, जीव अपने आप में एक इंडिविजुअल रहता है। दूसरी बात आती है आवास क्या होता है, तो आवास के ऊपर विभिन्न टाइप की प्रजाति वनस्पति पाई जाती है, तो वो सब चीज़ें हैं। उसके बाद में इसके अंतर्गत किसी भी क्षेत्र विशेष में पाए जाने वाले पौधों और जंतुओं की प्रजा, अब जनसंख्या में आप ये मत सोच लेना कि जनसंख्या में सिर्फ मनुष्य ही शामिल होते हैं, नहीं, ऐसा नहीं है। तो जनसंख्या में क्या होता है कि इसके अंतर्गत किसी भी क्षेत्र विशेष में पाए जाने वाले पौधों और जंतुओं की प्रजातियों को शामिल किया जाता है, स्पेशली ईवीएस के अंदर। तो किसी क्षेत्र में पाए जाने वाले जीवों की संख्या उनकी जनसंख्या है। जनसंख्या स्तर पर समस्त व्यक्ति आपस में अंतःक्रिया करते हैं और किन्हीं भी दो समय अवधियों के बीच में जनसंख्या में जो एक धनात्मक परिवर्तन होता है, एक पॉजिटिव परिवर्तन आता है, उसको जनसंख्या वृद्धि कहते हैं। दो समय अवधि के बीच में, जैसे दस साल और अगले फिर दस साल, उसके बीच में जो परिवर्तन आया तो उसको हम जनसंख्या वृद्धि, जनसंख्या में वृद्धि जन्म और आप्रवास का मतलब बाहर से आए हुए लोगों की वजह से होती है, और जनसंख्या में कमी मृत्यु होने से या उत्प्रवास या इमिग्रेशन से होती है, ये आपको सबको पता है। नेक्स्ट हमारा है समुदाय। तो सबसे पहला हमने पढ़ा जीव के बारे में, फिर पढ़ा हमने जनसंख्या के बारे में, जीव फिर जनसंख्या, जनसंख्या के बाद आते हैं समुदाय। वो क्षेत्र विशेष में बंट जाते हैं, जैसे अलग-अलग ग्रुप रहते हैं। तो किसी क्षेत्र में पाई जाने वाली सभी प्रजातियां, पादप और जंतुओं आदि का एक समूहन असेंबल करके और उनके बीच में अंतःक्रिया के परिणाम स्वरूप समुदाय का निर्माण होता है। जैसे एक अलग ग्रुप हो गया, जैसे भेड़ों का एक अलग अलग ग्रुप हो गया, या अनेक पौधों का या पशु पक्षियों का अलग अलग ग्रुप रहता है तो एक समुदाय क्षेत्र विशेष का निर्माण कर लेते हैं। तो इन समुदायों का नामकरण है वो प्रभावी पादप प्रजाति, जैसे घास का क्षेत्र आप लगा लो तो उसमें पेड़ पौधे बहुत सारे हो, लेकिन अगर घास ज़्यादा होगी तो उसको हम घास भूमि बोलेंगे। तो जो ज़्यादा होगी, जिस भी प्रजाति की मात्रा उसमें संख्या है वो ज़्यादा होगी, उसके नाम पर उसका नामकरण कर दिया जाता है। तो जैसे घास भूमि है, उसमें क्या होता है, वन समुदाय और सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन उसमें जैसे पेड़ पौधे भी होते हैं, लेकिन जहाँ घास ज़्यादा दिखेगा तो हम उसको क्या बोलेंगे, घास स्थल बोल देंगे। तो घास ज़्यादा दिखी हमें। तो वन समुदाय आदि में क्रमशः घासों और वृक्षों की प्रधानता रहती है, लेकिन अन्य झाड़ियाँ आदि भी पाई जाती है, तो उसको हम घास स्थल बोल देते हैं। उसके बाद में है समुदाय का लेवल कैसे किया जाता है। तो समुदाय के स्तरीकरण से तात्पर्य क्या है कि उस समुदाय की जितनी भी प्रजातियां हैं उनकी जो परत क्या क्या है, मतलब उसके अंदर अंतरजातीय प्रतिस्पर्धा क्या है या बाहरी क्या है, तो वो सब चीज़ें देखी जाती है। तो इसमें अलग अलग परतें पाई जाती है, जैसे उष्णकटिबंधीय जो वर्षावन है उसमें सर्वाधिक पाँच परतें तक पाई जाती है, जबकि अन्य में वर्षा या फिर ताप या फिर दोनों की न्यूनता के कारण उनकी परत है वो कम होती जाती है। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद में है पारिस्थितिक तंत्र। अब Ecosystem क्या है, वो अभी हमने पढ़ा इकोलॉजी। इकोलॉजी में आपने देख लिया सारा कुछ क्या दिया था उसमें, किसने वो नाम दिया, किसने वो नियम दिए, अंतर जो संबंध होते हैं या प्रकृति के अंदर रहने वाले, प्रकृति के साथ में जो भी क्रियाकलाप होते हैं, प्रकृति के ऊपर जितने भी जीव जंतु रहते हैं आपस में उनका प्रकृति के साथ में कैसा संबंध है, कैसे मतलब मतलब वो इंटरकनेक्टेड है, तो वो सब चीज़ें हैं वो इकोलॉजी थी। अब Ecosystem आता है। Ecosystem इको पारिस्थितिकी तंत्र की अगर बात की जाए तो उन्होंने इसका जिक्र सबसे पहले किया था ए जी टॉन्सले ने। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इन्होंने कब किया था, 1935 में। तो इसको Ecosystem को हम क्या बोलते हैं कि ये एक प्राकृतिक इकाई है, नेचुरल इकाई है, जिसमें एक क्षेत्र विशेष के सभी जीवधारी या पेड़ पौधे या जीव जंतु है वो शामिल होते हैं, जो अपने अजैव पर्यावरण के साथ में अंतःक्रिया करके एक संपूर्ण जैविक इकाई बनाते हैं। और जो पारितंत्र है वो आमतौर पर अनेक खाद्य जाल बनाते हैं जो पारिस्थितिक तंत्र के भीतर इन जीवों की परस्पर निर्भरता और ऊर्जा प्रवाह को प्रवाह को दिखाते हैं। मतलब एक चीज़ से दूसरी चीज़ के अंदर, जैसे एक पेड़ है और पेड़ की ऊर्जा है वो किसी हिरन ने खाई या किसी खरगोश ने खाई, उसके अंदर आ गई, ठीक है, उसकी ऊर्जा फिर आगे उसको खरगोश को जो कोई खाएगा उसके अंदर आ जाएगी, फिर उसको आगे कोई और खाएगा उसके अंदर, इस तरह से ऊर्जा प्रवाह इनका आपस में चलता रहता है। तो ये परस्पर निर्भरता दिखती है, इस वजह से ये तंत्र है वो खाद्य जाल है वो बनता रहता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो ये है, एक वो क्वेश्चन आपने याद रखना है एजी टॉन्सले वाला 1935 में। अब इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि कंपोनेंट इसके मेन क्या है। तो Ecosystem के मेन जो कंपोनेंट है वो जैविक और अजैविक, इनको समझना आपने बहुत अच्छे से, क्वेश्चन यहाँ से बनेगा। तो जैविक घटक कई बार तो यही पूछ लिया जाता है कि जैविक घटक कौन से और अजैविक कौन से, तीन जैविक दे देगा, एक अजैविक दे देगा, उसमें से ओड आउट वन निकालना होगा हमें। तो इसमें क्या होता है, जैविक घटक है वो जैविक घटक क्या होते हैं, जैव मतलब जो सजीव चीज़ें हैं, तो बिल्कुल नाम से ही पता चल रहा है। उत्पादक, उत्पादक में क्या हो जाएंगे, जैसे पेड़ पौधे हो जाएंगे, उपभोक्ता उनको खर्च करने वाला मनुष्य भी हो गया या और जानवर, मतलब वो जो सांस लेते हैं।
उसके बाद में विघटनकारी क्या होते हैं, ये डीकम्पोजर होते हैं, जो कीट पतंगे होते हैं जो मतलब डीकम्पोज करने का काम करते हैं। तो ये सब आ जाते हैं जैविक में। अब उपभोक्ता किस टाइप का हो सकता है, अब उपभोक्ता के टाइप भी पूछ सकते हैं। उपभोक्ता प्राथमिक होता है, फिर उसको खाने वाला होता है वो द्वितीय होता है, फिर द्वितीय को खाने वाला होता है वो तृतीय होता है, और तृतीय को खाने वाला होता है उच्च मांसाहारी में आता है। इसी प्रकार में अजैविक आता है। अजैविक में क्या आता है, कार्बनिक आता है और अकार्बनिक आता है, या जलवायु मतलब जलवायु से रिलेटेड जो होता है, कार्बनिक, अकार्बनिक और जलवायु। तो आगे हम बात करते हैं जैविक घटकों की, बाइक कंपोनेंट जिसको बोलते हैं। तो इसमें उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक, ये तीन आपको याद रखना है। क्या क्या, उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक, डीकम्पोजर, कंज्यूमर और ये होगा हमारा उत्पादक। उत्पादक का नाम भूल गई मैं, क्या बोलते हैं इंग्लिश में, प्रोड्यूसर, सॉरी प्रोड्यूसर कन, और उसके बाद में कंज्यूमर और डीकम्पोजर। ये तीनों के तीन किस में आते हैं, जैविक घटक में आते हैं, मतलब बायोटिक components में आते हैं। अब उत्पादक क्या होते हैं, मुख्य रूप से हरी पत्ती वाले स्वपोषित पौधे होते हैं, उनको हम उत्पादक बोलते हैं, क्योंकि पौधे अपना भोजन है वो खुद बनाते हैं, तो सबसे पहले वो ही खुद निर्माण करेंगे सूर्य का प्रकाश लेकर के और फिर कार्बन डाइऑक्साइड गैस लेकर, और वो अपने लिए जो भी है वो बनाते हैं, अपना भोजन का निर्माण करते हैं। तो वो क्या हो जाएंगे, सबसे पहले उत्पादक बन जाएंगे। और वो क्लोरो क्लोरोफिल युक्त जीव होते हैं, एक टाइप से जीव ही होते हैं, पौधों को हम सजीव में मानते हैं, तो प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन है वो स्वयं निर्मित करते हैं। उसके बाद उसको खाने वाला है उपभोक्ता, कंज्यूमर। कंज्यूमर क्या करता है, जो दूसरी चीज़ को खाएगा, मतलब दूसरी चीज़ के ऊपर, इनको तो हम बोलेंगे स्वपोषी पौधों को, तो क्योंकि अपना भोजन खुद बनाते हैं ये, लेकिन परपोषी वो हो जाएंगे जो कंज्यूमर इनको पौधों को भी खाएंगे तो वो परपोषी हो जाएंगे, जो स्वयं अपने भोजन, अपने लिए भोजन पैदा नहीं कर सकते, बल्कि भोजन के लिए दूसरी चीज़ों पर निर्भर रहते हैं। तो पशु भी इसी श्रेणी में आते हैं और उपभोक्ता को चार श्रेणियों में बांटा गया है। आगे हम देखेंगे इसको। उसके बाद में जैसे प्राथमिक उपभोक्ता है, ये मैंने मोटा मोटा आपको बता दिया कि प्राथमिक उपभोक्ता उपभोक्ता चार टाइप के होते हैं। प्राथमिक ये शाकाहारी होते हैं, जैसे हमारे पेड़ पौधे वगैरह होते हैं, ठीक है, पेड़ पौधे सॉरी ये तो इसमें आते हैं, प्रोड्यूसर में आते हैं। उसके बाद उपभोक्ता की बात आ रही है तो ये शाकाहारी होते हैं, हार्बीवोरस जिनको बोलते हैं, तो ये जंतु या परजीवी या पैरासाइट होते हैं जो सीधे उत्पादकों का भोजन करते हैं, जैसे गाय, बकरी, हिरण, खरगोश, टिड्डा, चूहा, ये क्या करते हैं, घास खाते हैं। उसके बाद में इनको खाने वाले कौन से हो गए, मेंढक, मछली, बिल्ली, लोमड़ी, ये द्वितीयक हो गए क्योंकि ये मांसाहारी होते हैं, ये कार्निवोरस होते हैं। उसके बाद में तीसरे हो गए टर्शरी वाले हो गए, तो ये द्वितीयक श्रेणी के उपभोक्ताओं को खाकर अपना भोजन, जैसे सांप और चिड़िया हो गए, फिर इनको भी खाने वाले आगे फिर शेर और बाज हो गए। तो अगर पूछा जाए तो सबसे टॉप पे कौन है, तो ओमनीवोरस होते हैं। सबसे नीचे कौन है उपभोक्ता में, तो प्राइमरी कंज्यूमर होते हैं। कई बार क्या करते हैं ये गाय, बकरी, हिरण, खरगोश, टिड्डा, इनमें से कोई एक नाम दे देंगे और पूछ लेंगे ये कौन से टाइप का उपभोक्ता है, प्राथमिक है या द्वितीयक है, तृतीयक। वहाँ अगर हमने ढंग से नहीं पढ़ा है तो हमारा तो बट्टा गोल है। तो इसलिए हमें थोड़ा सा ध्यान देना है इन चीज़ों के ऊपर। मेंढक, मछली, बिल्ली, लोमड़ी ये द्वितीय में आते हैं, सर्प और चिड़िया हैं वो तीसरे में आते हैं, शेर और बाज है वो सबसे टॉप में आते हैं।
उसके बाद में आते हैं डिकम्पोजर। डिकम्पोजर और मृत जीवी है वो अन्य परपोषी जीव है, जिसमें प्रमुख रूप से क्या होते हैं, बैक्टीरिया और कवक रहते हैं। और ये पोषण के लिए क्या करते हैं, जो मृत कार्बनिक जो पदार्थ है उनके ऊपर निर्भर रहते हैं। मरी हुई चीज़ों को जैसे चील बाज वगैरह ये खा लेते हैं ना, उस तरीके से। उपभोक्ता के समान अपघटक अपना भोजन निगलते नहीं है। ये क्या करते हैं, उपभोक्ता जो होता है ना उसकी तरह अपना भोजन निगलते नहीं है, बल्कि अपने शरीर से ये क्या करते हैं, मृत और मृत प्राय पौधे जो होते हैं उनको और पशुओं के अवशेष जो होते हैं उन पर विभिन्न प्रकार के एंजाइम उत्सर्जित करते हैं। तो ये भी लाइन हमारे इसमें सत्य असत्य में आ सकती है कि विभिन्न प्रकार के ये क्या करते हैं, निगलते नहीं हैं, लेकिन अपने शरीर से मृत और मृत प्राय जो पौधे या पशुओं के अवशेष जो होते हैं ना, आपने देखा होगा कि जब कुत्ता बिल्ली कुछ मर जाते हैं तो फिर छोटे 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 जीव उनको खाते रहते हैं। तो क्या करते हैं, विभिन्न प्रकार के एंजाइम उत्सर्जित करते हैं और इन मृत अवशेषों से क्या होता है, बाह्य जो श्वसनीय पाचन होता है उससे सामान्य जो अकार्बनिक पदार्थ है उनका उत्सर्जन हो जाता है, उनका अपघटक द्वारा उपभोग किया जाता है, फिर वो खाते हैं उनको। उसके बाद में क्या होता है, अजैविक घटक कौन से होते हैं। अजैविक घटकों में अकार्बनिक घटक आते हैं। अकार्बनिक में क्या क्या आएगा, जैसे कार्बन हो गया, नाइट्रोजन, जल और कार्बनिक पदार्थ हो गए जैसे प्रोटीन हो गया, कार्बोहाइड्रेट्स। भौतिक में क्या आ जाएगा, प्रकाश, ताप, हवा, विद्युत, ये सब भौतिक चीज़ों में आ जाते हैं। उसके बाद में आता है परितंत्र के प्रकार। इकोसिस्टम के प्रकार क्या है, तो इकोसिस्टम कितने प्रकार का होता है, तो प्रकृति में विभिन्न प्रकार के जो इकोसिस्टम है वो कार्यरत रहते हैं। ये तंत्र जलवायु, मृदा, वनस्पति, जल और स्थल के साथ साथ भिन्नता रखते हैं। इसके अतिरिक्त मानव ने पर्यावरण का उपयोग कर नवीन पारिस्थितिक तंत्रों का विकास किया है। तो सबसे पहला मेन जो पारिस्थितिक तंत्र है वो हमारा है स्थल और जल वाला। दो ही चीज़ें देखने को मिलती है हमें धरती के ऊपर मेनली, तो या तो स्थल है या जल। अब स्थल में तो आ, सारी चीज़ें आ जाती हैं, जैसे घास हो गया, वन हो गया या मरुस्थल हो गया, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो हम अलग अलग ये काउंट नहीं करेंगे, स्थल में आ जाती हैं सारी चीज़ें। और जल में फिर नदी, झील या वेटलैंड्स वगैरह हो गई है, वो जल में आ जाती है। तो सबसे पहले हम स्थलीय तंत्र की बात करेंगे। स्थलीय जो इकोसिस्टम है इसमें वन आ जाते हैं हमारे, घास के स्थल आते हैं जितने भी घास है, और मरुस्थल आ जाता है। उसके बाद में घास में उष्ण कटिबंध वाले आ जाते हैं, शीतोष्ण कटिबंध, और ऐसे मरुस्थल में उष्ण कटिबंध या शीतोष्ण कटिबंध। उसके बाद में जल पारितंत्र, जल पारितंत्र में क्या आ जाए, सागर हो गया, नदी होगी, झील, तालाब जो भी है, और आर्द्र भूमि होगी, हमारी नमी वाली भूमि होगी। तो अब आगे हम बात करेंगे एक एक करके। पारिस्थितिक तंत्र को निम्न प्रकार से वर्गीकृत हमने कर दिया। तो सबसे पहले स्थल पारितंत्र की हम बात करते हैं। तो स्थलीय पारितंत्र में क्या होता है कि मुख्य रूप से इसमें वन, घास, स्थल भूमि और मरुस्थलीय परितंत्रों को वर्गीकृत किया जाता है। तो वन में क्या होता है, वनों में विद्यमान विभिन्न प्रकार के जैविक समुदायों को वनीय परितंत्र के अंतर्गत शामिल किया जाता है। इसके अतिरिक्त वनीय क्षेत्र की जो मृदा या जलवायु या स्थानीय भू आकृति का प्रभाव है इस परितंत्र पर, पर पड़, पड़ता ही पड़ता है। वनीय परितंत्र क्या होता है, तीन प्रकार, उष्ण, शीतोष्ण और शंकुधारी होता है। वनीय पर, जो परितंत्र है वो कितना प्रकार का होता है, तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है, तीन प्रकार का। कौन सा कौन सा, उष्ण, शीतोष्ण और शंकुधारी। शंकुधारी वो जो तीखी मतलब पत्ती वाले जो होते हैं वो होते हैं। शीतोष्ण मतलब थोड़े से ठंडा इलाका, उष्ण मतलब काफ़ी गर्म इलाका, ठीक है।
उसके बाद आते हैं वन्य परितंत्र के प्रमुख वन निम्न प्रकार हैं। तो वन्य परितंत्र में जैसे टैगा है, तो इस वन का विस्तार हमारे जो भूमध्य रेखा है, जो हमारी ये भूमध्य रेखा है, तो इसके जैसे ये हमारा है, तो यहाँ जैसे नाइन्टी डिग्री हो गया, यहाँ ये हमारा इधर टेन टेन हो गया दोनों साइड में, इधर थर्टी थर्टी फाइव हो गया, सिक्सटी सिक्सटी फाइव हो गया। तो ये क्या कहते हैं कि पचास से जो सत्तर वाला इस एरिया के आसपास क्या होता है, अक्षांशों के मध्य में ये मिलते हैं, क्योंकि ज़्यादा ऊंचाई वाले पेड़ पौधे वहीं पे मिलते हैं। तो शंकुधारी वनों में आर्थिक दृष्टि से मूल्यवान और अनावृत बीजी वृक्ष पाए जाते हैं, जिसमें देवदार हो गया, स्प्रूस हो गया, फर हो गया। ये पूछा जा सकता है, इसको ध्यान से देखना है। देवदार, स्प्रूस और फर, ये पूछ लेंगे ये कौन से वन क्षेत्र का पार्ट है, टैगा का है, शीतोष्ण का है या उष्ण का है, तो ये हमें ध्यान रखना है। पचास से सत्तर डिग्री उत्तरी अक्षांशों के मध्य में स्थित रहते हैं ये। इस बायोम में सबसे अधिक मुलायम लकड़ी मिलती है और इस बायोम के वृक्षों का जो सर्वाधिक आर्थिक महत्व होता है और टैगा वनों में जो वनस्पति है उसका आदर्श छत्रीकरण नहीं पाया जाता। ये इतना इंपॉर्टेंट लाइन नहीं है, लेकिन आपको इनके पेड़ पौधे जरूर याद रखने और अक्षांश। उसके बाद में आता है शीतोष्ण कटिबंधीय, थोड़ा सा ठंडा इलाका, और वो कहाँ तक होता है, वो भी इससे थोड़ा सा नीचे रहता है, तीस पैंतीस के आसपास रहता है। तो इनको अति हरा भरा बायोम कहते हैं। ये क्वेश्चन आ सकता है शीतोष्ण कटिबंध वाला कि अति हरा भरा बायोम है वो कौन से मतलब कटिबंध को कहा जाता है, तो शीतोष्ण कटिबंध, क्योंकि वो थोड़ी सी ठंडी भी होती है वहाँ पे और कटिबंध गर्मी भी थोड़ी सी, शीत उष्ण, इसका मतलब क्या है, थोड़ा ठंडा थोड़ा गर्म, तो इस टाइप से हरा भरा वातावरण वहाँ पे रहता है। उत्तरी अमेरिका है जो, उसके प्रशांत महासागरीय तट पर ये बायोम पाया जाता है स्पेशली। तो इस वन्य परितंत्र के प्रमुख वृक्ष है वो रोजवुड हो गए, डगल्स, फर, फर उसमें भी आया है हमारे टैगा वालों में भी आया है फर, और ऊपर स्प्रूस और ये सीडर और हेमलोक, ये कुछ एक आपको याद रखने हैं। और ऊपर वाले में ये तीन थे, देवदार, स्प्रूस और फर। देवदार, स्प्रूस, फर, ये टैगा में आते हैं। देव तो ऊपर ही रहते हैं, आप ये सोचो टैगा में। स्प्रूस और फर ये दो और याद रख लेना। और इसमें भी स्प्रूस, इसमें भी आया है, फर आया है, सीडर भी आया है, रोजवुड, रोजवुड स्पेशली आपको याद रखना है, और डगल्स याद रखना है, और हेमलोक के दो तीन अलग से ही नाम है, इंग्लिश वाले से नाम है, तो इसको आप याद रखना। सीडर भी इंग्लिश वाला ही नाम है। तो ये फर और स्प्रूस एक जैसे हैं, ये तो दोनों में आ जाएंगे। तो ये देगा भी नहीं वो अलग अलग के लिए, ये वाला देगा अगर देगा तो। फिर है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, ये कहाँ पाए जाते हैं, ये कहाँ पाए जाते हैं, जैसे हमारी ये भूमध्य रेखा है जीरो डिग्री, और इसके यहाँ पे टेन डिग्री अक्षांश और यहाँ पे टेन डिग्री अक्षांश, उत्तरी और दक्षिणी दोनों साइड, तो दोनों में क्या होता है, सदाबहार जंगल है वो बायोम फैला हुआ है, जिसमें अमेजन बेसिन आ गए और कांगो बेसिन आगे, दक्षिण पूर्वी एशिया के द्वीप समूह पर फैला हुआ है। और उष्णकटिबंधीय सदाबहार बायोम में चौड़ी पत्ती वाले ऊंचे पेड़ पाए जाते हैं, इनकी पत्तियां बहुत चौड़ी होती हैं।
और इनके घनी छतरी वाले वृक्षों में नीचे से ऊपर की ओर जाते हुए तीन लेवल पाए जाते हैं और विषुवतीय प्रदेश में ऊँचे तापमान और अधिक वर्षा के कारण वृक्षों की लकड़ी है वो कठोर होती है। अगर मुलायम लकड़ी की बात करें तो टैगा प्रदेश में होती है। अब इसमें कठोर लकड़ी में क्या क्या होता है? आबनूस हो गया, जैसे एबोनी, महोगनी, आयरन वुड, जैसे नाम से ही पता चल रहा है महोगनी ऐसे लग रहा है, आबनूस भी ऐसे लग रहा है जैसे टाइट टाइट, मतलब ऐसा वर्ड सुनने में ऐसी फीलिंग आ रही है। आयरन वुड ये भी ऐसे लगता है लकड़ी है तो काफ़ी कठोर है। तो ये तीन इसमें याद रखने हैं आपको। उसके बाद आता है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। दोनों गोलार्धों के 10 से 30 डिग्री अक्षांशों के बीच में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती जो पत्ते गिरा देते हैं वो वन पाए जाते हैं। तो इस जलवायु में ग्रीष्मकाल में अधिक गर्मी और शीतकाल में सामान्य ठंड रहती है। तो ये वर्षा सामान्यतः ग्रीष्मकाल में कुछ महीनों तक होती है, जिसके कारण यहाँ की वनस्पति अपनी पत्तियाँ गिरा देती है और इन्हें पर्णपाती वृक्ष कहते हैं। तो ये 10 से 30 के बीच में होते हैं, टैगा वाले 50 से 70 के बीच में होते हैं और उष्णकटिबंधीय 10 से 10 के बीच में होती है और शीतोष्ण वाले 10 से भी थोड़ा मतलब 30-35 के आसपास रहते हैं, थोड़ी सी ऊंचाई पे ही होते हैं वो भी। तो ये पर्णपाती जो वन है ये ज़्यादातर कहाँ मिलते हैं? दक्षिणी एशिया के अंदर मिलते हैं, दक्षिण पूर्वी एशिया में, उत्तरी ऑस्ट्रेलिया में, मध्यवर्ती अमेरिका में, पूर्वी अफ्रीका में। तो इनके प्रमुख उदाहरण कौन से? साल हो गया, सागौन हो गया, बबूल हो गया। तो ये के सारे के सारे हैं पर्णपाती में आते हैं, साल, सागौन, बबूल। जैसे कीकर वगैरह होती है ना, इन्हीं को ही बोलते हैं। कीकर से आप याद रखने ला, साल।